जब आप यात्रा करते हैं तो आप किसी निश्चित स्थान पर जाने के लिए क्या करते हैं?
여행을 하실 때 가고 싶은 곳이 있다면 어떻게 하죠?
मैं अपने गंतव्य तक कैसे पहुँच सकता हूँ?
목적지로 가면 어디가 될까? 또 숙박지는 어디일까?
मेरा आवास किस प्रकार का है? क्या आप अपनी यात्रा के लिए विभिन्न जानकारी नहीं खोजते?
여러 가지 여행 정보를 탐색하지 않습니까? 주로 요즘 세대는 인터넷을 통해서 많이 하고 있죠.
आजकल लोग अक्सर इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं, है ना?
영적으로 여러분들이 곳이 어디입니까?
आत्मिक रूप से आप कहाँ जाना चाहते हैं? आपकी मंजिल कहाँ है?
영적
हम सब मिलकर स्वर्ग के राज्य में जाना चाहते हैं।
모두가 함께 천국으로 가기를 바라고 있습니다.
यदि हमारा गंतव्य स्वर्ग है तो क्या हमें इस बारे में खोज नहीं करनी चाहिए कि वह कैसे पहुँचा जाता है?
우리의 목적지가 천국이라면 천국에 대해서 찾아보지 않겠습니까? 영적 인터넷은 바로 성경이라고 말할 수 있겠습니다.
बाइबल आत्मिक इंटरनेट है।
네. 성경을 통해서 우리에게 하나님이 알려주신 그 천국까지 길도 거기에 갈 수 있는 정보도 다 해야 되지 않겠습니까?
क्या हमें स्वर्ग का रास्ता और वहाँ कैसे पहुँचना है, इस बारे में हर तरह की जानकारी नहीं जाननी चाहिए जिसे परमेश्वर ने हमें बाइबल के माध्यम से सिखाया है?
예, 그래서 우리 하나님께서 영적인 천국을 볼 수 있는 영의 세계를 볼 수 있는 이 성경을 우리에게 허락하신 것 아니겠습니까?
क्या यही कारण नहीं कि परमेश्वर ने हमें आत्मिक दुनिया को देखने के लिए बाइबल दी जिसे हम अपनी शारीरिक आँखों से नहीं देख सकते?
예. 이 성경을 바라보게 되면 이 성경 말씀 외에는 절대 하라고 되어 있습니다.
जब हम बाइबल को देखते हैं तो बाइबल के वचनों के विषय में परमेश्वर हमें क्या आज्ञा देते हैं? परमेश्वर कहते हैं, इसमें न कुछ बढ़ाना न कुछ घटाना।
더하지 빼지 말라고 했습니다. 여기에 있는 정보가 가장 정확하고 가장 신뢰마땅합니다.
दूसरे शब्दों में बाइबल में दी गई जानकारी सबसे सटीक और विश्वसनीय है। सूचना के अन्य स्थानों के कारण अपना विवेक न खोना।
다른 것들의 분별력을 잃지 말라는 뜻으로 하나님께서는 이 성경을 선지자들을 통해서 기록해서 오늘날 우리에게까지 전해주신 것 아니겠습니까?
इस वजह से क्या परमेश्वर ने इस बाइबल को नबियों से नहीं लिखवाया और आज हम तक इसे पहुंचाया?
우리가 가고 있는 이 길이 천국으로 가는 방향은 제대로 된 것인가 진리를 되고 있는지 대해서 요한복음 5장 39절의 말씀 다시 보도록 하겠습니다.
आइए हम यूहन्ना अध्याय पांच आयत उनतालीस में जाकर देखें कि क्या हम सही मार्ग पर चल रहे हैं जो हमें स्वर्ग की ओर ले जाता है, और क्या हम सत्य में आ गए हैं। तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है।
너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하여 성경을 상고하거니와 라고 되어 있습니다.
यीशु ने साफ-साफ समझाया कि बाइबल का अध्ययन करने का उद्देश्य क्या है, और यह वही है जो मेरी गवाही देता है।
예수님은 명확하게 살피는 그 목적에 대해서 예수님께서 분명히 일러주셨습니다. 이 증거는 누구를 증거하는 것이라고요? 내게 대하여 증거하는 것이다.
यह मैं क्या यीशु को संकेत नहीं करता?
여기서 내게라는 것은 예수님 아니겠습니까?
आइए हम आयत चालीस के साथ जारी रहें।
40절입니다.
फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते।
그러나 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 오기를 원하지 아니하는도다 했습니다. 아, 영생을 얻고 천국 가기를 바라는 사람이라고 하면 예수 그리스도께로 나아가야 될 당연한 일이 아니겠습니까?
यदि आप अनंत जीवन प्राप्त करना चाहते हैं और स्वर्ग के राज्य में जाना चाहते हैं तो क्या आपको यीशु मसीह के पास नहीं आना चाहिए?
그러나 너희는 영생을 얻기를 원하면서도 내게 나오는 것은 원하지 않는다고 했습니다.
लेकिन यीशु ने कहा, फिर भी तुम अनंत जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते।
वे नहीं जानते थे कि यीशु स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने की सबसे महत्वपूर्ण कुंजी है।
예수님이 바로 천국으로 갈 수 있는 가장 중요한 천국행 티켓이라는 사실을 알지 못했던 것입니다.
यही कारण है कि जब यीशु ने सुसमाचार का प्रचार किया तो यहूदियों ने लगातार उन्हें अस्वीकार किया।
예, 그래서 예수님께서 복음의 말씀을 전파하실 때 겉모습은 우리와 똑같은데 하나님으로 믿으려고 하니까 유대인들이 자꾸만 거부를 했던 것입니다.
उन्होंने विश्वास नहीं किया कि वह परमेश्वर है, क्योंकि उनका स्वरूप हमारे जैसा ही था। लेकिन स्वर्ग के मार्ग पर हमारा मार्गदर्शन करने के लिए बाइबल को एक गाइड बुक और एक जीपीएस के रूप में माना जा सकता है।
그러나 성경은 천국 가는 길을 안내하는 내비게이션이라고 볼 수 있겠습니다.
हमें उसके मार्गदर्शन का पालन करना चाहिए।
안내하는 그 따라야 되는데 오늘날 많은 사람들은 천국은 가고 싶다라고 하면서 성경에 주신 말씀을 따르지 않고 있는 이런 안타까운 가운데 있습니다.
आज बहुत से लोग कहते हैं कि वे स्वर्ग जाना चाहते हैं, लेकिन वे बाइबल के निर्देशों का पालन नहीं करते। वे ऐसी दयनीय स्थिति में हैं।